जय हिंद दोस्तों, मैं सोब आपका बायोलॉजी स्वागत करता हूँ आपके प्यारे से यूट्यूब चैनल बायोलॉजी क्लासेस में। लेके आपके सामने फिर से आया एक बार important one lines in biology part three. इसमें हम लोग आज देखेंगे कि कैसे जो डायरेक्टली लाइन जो है स्टेटमेंट के रूप में पूछ ली जाती है, उनको आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें बोला है कि जो आर्चिगोनिया है, archegonia are found in Bryophyta, Pteridophyta and gymnosperm. तो ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म में क्या हमें फीमेल, ये फीमेल सेक्स ऑर्गन है, इसको क्या बोल रहे हैं, आर्चिगोनिया। और ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, जिम्नोस्पर्म में देखने को मिलेगा, ठीक है। The sex organ in bryophytes multicellular gametophyte of bryophyte is free living and autotrophic. मतलब जो ब्रायोफाइट में जो सेक्स ऑर्गन होता है वो मल्टी सेलुलर होता है, और जो ब्रायोफाइट का गैमीटोफाइट है, गैमीटोफाइट है ये फ्री लिविंग होता है और ऑटोट्रॉफिक होता है। Origin of seed habit can be traced in pteridophytes. मतलब कि जो टेरिडोफाइट हैं उनमें सीड हैबिट का ओरिजिन हो गया था, उनमें सीड हैबिट का ट्रेस हो गया था, सीड हैबिट पता चल गई थी कि टेरिडोफाइट में सीड हैबिट होती है। Peat obtained from sphagnum moss is used as fuel and packing. जो पीट है इसको स्फैग्नम मॉस से प्राप्त करते हैं और जो कि फ्यूल और पैकेजिंग में यूज किया जाता है, ठीक है। Asexual reproduction in liverwort take place by fragmentation, thalli and gemmae formation. बोला है जो लिवर बर्ड्स जो एक मॉस है, लिवर क्या है, एक मॉस है, इसमें रिप्रो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है वो फ्रेगमेंटे थैलाई में फ्रेगमेंटेशन होके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा और गैमा फॉर्मेशन होके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा। In pteridophyte zygote produce a multicellular well differentiated sporophyte. मतलब जो जाइगोट है, टेरिडोफाइट का जाइगोट है, वो क्या प्रोड्यूस करेगा, क्या मल्टीसेलुलर वेल डिफरेंशिएटेड स्पोरोफाइट को प्रोड्यूस करेगा। Polygenetic system of classification is based on evolutionary relationship. मतलब बोला है जो फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप है, सॉरी फाइलोजेनेटिक फाइलोजेनेटिक सिस्टम जो है या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप जो है ये इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप पे बेस्ड है। मतलब कि जो, जो मतलब जनरेशन आएगी वो अपने एंसिस्टर से किस तरीके से इवोल्यूट करके या इवोल्यूशन होके कैसे जो अभी की जनरेशन है वो किस तरह से इवॉल्व करके आ रही है, तो उसको क्या फाइलोजेनेटिक सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशन बोलेंगे। Sex organ in pteridophytes are formed on the multicellular well developed sporophyte. बोले जो टेरिडोफाइट में सेक्स ऑर्गन्स होते हैं ये मल्टीसेलुलर वेल डेवलप्ड स्पोरोफाइट पे फॉर्म होते हैं।
The dominant stage of gametophyte of moss consist a leafy stage developing from secondary protonema. जो क्या कहते हैं मॉसेस हैं उसमें डोमिनेंट स्टेज जो है वो कौन सी है, लीफी स्टेज है जो कि सेकेंडरी प्रोटोनिमा से डेवलप होती है। Elaborate mechanism spore dispersal is found in mosses. बोल रहे हैं कि जो मॉस होते हैं इनमें जो स्पोर डिस्पर्सल का मैकेनिज्म है बहुत ही ज़्यादा अच्छी तरीके से डेवलप होके होता है। Heterosporous plants are heterosporous plants are plants producing large and small spores. वो प्लांट जो लार्ज और स्मॉल अमाउंट स्मॉल साइज के जो स्पोर्स हैं उनको प्रोड्यूस करे तो हेट्रोस्पोरस बोलेंगे। अगर सेम, सेम साइज के स्पोर को प्रोड्यूस कर रहा है तो उसे होमोस्पोरस बोलते हैं। और जो जिम्नोस्पर्म है, जिम्नोस्पर्म इसके जो प्लांट है वो कैसे हेट्रोस्पोरस, हेट्रोस्पोरस होते हैं, जबकि जो टेरिडोफाइट है उसमें मोस्ट होमोस्पोरस है, जबकि जो सेलिजनेला है, लेजी और सेल्विनिया, ये आपके कैसे हैं, ये हेट्रोस्पोरस हैं। मतलब इसमें सिमिलर साइज के स्पोर नहीं होंगे, लार्ज और स्मॉल स्पोर्स होंगे, हेट्रोस्पोर। ठीक है। Brown algae have chlorophyll A and C and fucoxanthin. जो ब्राउन एल्गी होती है उसमें क्लोरोफिल ए, सी और फ्यूकोजेंथिन होता है, जबकि जो ग्रीन एल्गी होती है उसमें कौन सा क्लोरोफिल होता है, उसमें क्लोरोफिल ए एंड बी होता है। ग्रीन एल्गी में क्लोरोफिल ए एंड बी होता है, ब्राउन एल्गी में chlorophyll A, C and fucoxanthin होता है, जबकि जो रेड एल्गी होती हैं इनमें क्लोरोफिल ए एंड डी और उसके साथ में आर फाइकोएरिथ्रिन, जिस वजह से ये रेड एल्गी जो है रेड कलर के अपीयरेंस में दिखाई देती हैं। फिर द मेल और फीमेल कॉन्स और strobili may be borne on same tree. बोले जो मेल और फीमेल कॉन्स हैं जो जिम्नोस्पर्म में वो सेम ही ट्री पे अगर क्या कर रही हैं, बॉर्न कर रही हैं, सेम ही ट्री पे देखने को मिल रही है, एक ही ट्री पे देखने को मिल रही है, तो वो उसको क्या बोलेंगे, उसको मोनिशियस बोलेंगे और इसका एग्जाम्पल है Pinus. In Cycas male cones and megasporophylls are borne on different tree. Cycas में जो मेल कॉन्स होती है और जो मेगा स्पोरोफिल्स होती है ये क्या है, अलग अलग डिफरेंट ट्री पे देखने को मिलेंगे, तो इसको क्या बोल रहे हैं, डायोसियस बोल रहे हैं।
Nucellus is protected by envelopes and the composite structure is called an ovule. मतलब बोला है जो न्यूसेलस है वो एक इन्वेलप से प्रोटेक्ट हो जाएगा और जब प्रोटेक्ट होकर एक कंपोजिट स्ट्रक्चर बनाएगा जिसे क्या ओव्यूल बोलेंगे। The gymnosperm are heterosporous, heterosporous, gymnosperm heterosporous होते हैं। They produce haploid micro, microspore and megaspore. और ये जो हैप्लॉइड जो स्पोर प्रोड्यूस करते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं और हैप्लॉइड में माइक्रोस्पोर और मेगास्पोर होते हैं। Thank you.